Welcome to all examples, I am Rohit, आज हम देखेंगे mathematics में लेकरांजेस, mean value theorem, इसके पहले हमने last video में rolls, means value theorem देखे थी, अब यह देखते हैं, अब इसमें क्या कहता है, जो large theorem में बताया था, 2 point वो तो same रहेंगे कि, fx कैसा होना चाहिए, differentiable होना चाहिए, flexible होना चाहिए, fx कैसा होना चाहिए, continuous होना चाहिए, third point जो यहाँ पर है, वो अलग हो चाहिए, यहाँ पर बोल रहा है, fp is not equal to fb, तब हम क्या apply करेंगे, fc dash, f dash c, क्या होगा, fb minus fp by b minus a, तो यह कहती है, डेग्रांजिक ठीवरम, ठीक है, इस टाइब की equation आपको आखरी में solve कर लिए, चलिए, जल्दी से question देख लेते हैं, चलिए, question दिये हुआ है, fx equal to log x, limit 2 ही है, 1 और e, सबसे पहले क्या आप देखेंगे, कि यह continuous और differentiable है, कि नहीं, तो पहला और दूसा point है true है, log x differentiable है, और continuous भी है, third point apply करेंगे, third point क्या है, fp और b की limit रखेंगे, तो fp क्या है, 1 दिया हुआ है, तो 1 रखेंगे, log 1 क्या होता है हमारा, 0 होता है, b की limit क्या है, e, log e क्या होता है, 1 होता है, यह fp और fb की limit आ गई, अब f' c कर देंगे, यानि x कर देंगे, तो क्या हो जाएगा, log x क्या हो जाएगा, 1 by x और c के terms में तो 1 by c हो जाएगा यह आ गया अब यह किसके equal होता है fb minus fa by b minus a पहले यहाँ चेक करने हैं आपको यह दोने equal तो नहीं है अब यह जाहिर सी बत equal तो नहीं है 0 और 1 अब इसके value put कर देंगे 1 0 और e-1 एक किसके equal आई 1 by c के equal आई तो क्या हो जाएगी यहाँ से देख सकते हैं किसके equal है 1 by c के equal है तो यह क्या जाएगी c के value e-1 तो यह आप क्या होगया और option में देखिए दिया हुआ है तो पहले यह option answer हो गया इस type के question gate में आ जाते हैं एक marks में डारेक्ट बोल देगा आपको question देगा बोलेगा कि c की value क्या होगी या पर चार option देगा कि इसकी value क्या होगी ठीक है तो इस type से solve परना है और question देख लेते हैं जल्दी से चलिए next question है x cube minus 6x square plus 11x minus 6 क्या दिया होगा है close interval 0 और 4 यह और B की value 0 4 दिया हुए है अब option दिया हुआ है तो जल्दी से check करते हैं पहला और दूसरा यह continuous or differentiable है कि नहीं यह जायर सी पार से आपको देख रहा है differentiable भी है और continuous भी है third apply करते है rule क्या होता है fa और fb की value put करते है equation में क्या होगी 0 और 4 put करना अपने को तो क्या जाएगा 0 put करेंगे तो क्या जाएगा यहां पर minus 6 आ जाएगा 4 put करेंगे तो 4 cube minus 6 into 4 square plus 11 into 4 minus 6 जब इसको solve करेंगे तो क्या value आएगी 1 6 आ जाएगी value solve करने पर इसको ठीक है 4 cube 64 minus ठीक है पूरा हम solve करेंगे तो क्या value हो जाएगी 6 solve हो जाएगी ओके चलिए अब यह दोनों value कैसी है not equal है तो लेगरांजी अप्लाई होगा लेगरांजी में क्या करना है सबसे पहले equation का differentiation करना है क्या हो जाएगा x cube का क्या हो जाएगा 3 x square minus 12 x plus 11 ठीक है यह आ गया अब यह किसके equal होगा fb minus fa upon b minus a के क्या है fb fb है 6 और यह क्या है minus 6 है minus 6 minus 6 क्या हो जाएगा plus 6 हो जाएगा और यहां नीचे क्या जाएगा 4 minus 0 12 by 4 आगया 3 के equal आजाएगा ठीक है तो equation क्या जाएगा यहां से 3 x square minus 12 x plus 11 equal to 3 जब इधर आएगा तो equation क्या बन जाएगी यहां देख लेते हैं जल्दी से equation क्या बन जाएगी f-c equal to क्या हो जाएगा यह 3 x square minus 12 x plus 8 equal to 0 अब इसको हम solve करते हैं जल्दी से ठीक है यह 2a होता है formula value put कर दी हमने solve करते हैं क्या हो जाएगा यह 12 plus minus 144 minus 96 by 6 क्या जाएगा यहां से 6 से divide कर देंगे यहां जाएगा 2 plus minus 4 root 3 by 6 क्या हो जाएगा 2 root 3 है क्या जाएगा यहां से value हमारी root 3 root 3 पर cancel हो जाएगा क्या जाएगा 2 by root 3 आजाएगी और तो friends क्या answer जाएगा 2 by root 3 plus minus 2 sorry 2 plus minus 2 by root 3 तो यह answer आया अब option में देखिए c option है तो जाएट सी बात है तो हमेशा आप क्या कीजिए कोशिश कीजिए कि पूरा answer calculate कीजिए यहां पर दो option और थे 2 plus 2 by root 3 2 minus chances होते हैं कि आप गलत कर दें तो यह मत कीजिएगा कुछ time बचाने के लिए आप negative में चले हैं वह अच्छा नहीं रहेगा तो से बैटर है आप पूरा calculation करें ठीक है क्योंकि ज्यादा तर कोशन आपको बन जाते हैं लेकिन आपकी calculation जो होती है वह mistake के कारण वह negative में चले जाते हैं माक्स तो वह पूरे calculate कीजेगा तो friends यह वीडियो पसंद आया हो तो please like करें share करें और subscribe करें next वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कोची's mean value theorem ठीक है